हलो मैं डिम खान आपके अपने चैनल एको एजुकेशन पे स्वागत करता हूँ और आज हम पढ़ेंगे क्लास 11 एकनॉमिक्स का सलवस तो देखते हैं एकनॉमिक्स के सलवस में क्या क्या चीजे हमें पढ़नी है पुरे साल एक बार सलवस को ओवर्वियू कर लेते हैं इससे हमें एक्जाम का एडिया मिल जाएगा और जो क्वेस्टन पेपर होंगे उसमें क्वेस्टन पेपर के अकॉर्डिंग हमें पढ़ने में बहुत हेल्प मिलेगी तो चुकि बहुत कंफुजन होता है आप पढ़ते रहते इधर उदर की चीजे आपको कुछ सलक्टिक सलक्टेड चीजे हैं उनको ही में फोकस करना चाहिए एक साम पॉइंट अब व्यू से को पम'न हों में जो सभी सिक एक्डिन के न्यूदफ उस्हों को हम एक बार व्यू कर लेते फिलेंट चलिए देखते हम अपने सलबस को सभी सी क्लास 11 सव फरल्फ में अफिकनेमिक्स तो इकनोमिक्स के सलबस को पर्ट में ट्भाइं वाइं बभाइश पार्ट 40 पर शी है प और यह 40 marks का रूल होगा इसका, इसका भी 40 marks का रूल होगा आपके exam में, part A का and part B का भी 40 marks का रूल होगा, यह introductionary micro economics का part है आपका, इसमें पूरा micro economics की economics पढ़ना होगा आपको, और part C जो है वो आपका project work है, यह 20 marks का रूल होगा इसका, इस तरह आपके 100 maximum marks के question paper, select किये जाते हैं, तो आप देखेंगे, main जो यह part C वो तो आपका project है, project भी एक important role लिबाता है, लेकिन जो हमें study करना है, वो दो main part है, part A and part B, तो part A में आपको statics cover करना है, statics for economics and part B में आपको introductionary micro economics को cover करना है, तो हम देख लेते हैं, part A में पहले देखते हैं, statics में जो हमें study करना है, वो कितने part में divide है, और उसमें क्या-क्या में देखना है, क्या-क्या पढ़ना है, तो देख लेते हैं, इसको पूरे statics, जो आपका saliva से उसको three unit में divide किया गया है, पहला आपका unit होगा, introduction का, यह 13 marks का रोल निवाएगा आपके exam में, introduction इसमें आपको economics, statics का economics में importance बताया जाएगा, यह बताया जाएगा कि statics क्यों पढ़ते हैं, और statics का economics में क्या रोल है, यह सारी चीज़ा हमको introduction में देखने को मिल लाएगा, second unit जब हम study करेंगे, generally इसके लिए यहां दिया है collection, organization and presentation of data, आप देखेंगे जब side book prefer करेंगे तो आपको यह कई chapters में मिल लाएगे, और NCRT prefer करेंगे, तो इसमें कम chapters में यह सारी चीज़े cover कर दी गई है, तो मैं किसी book को यह promote नहीं कर रहा हूँ, आपको as you wish, कोई भी book आप prefer कर सकते हैं statics के लिए, ऐसा बेश्टाप का NCRT है और इसके अलावा भी बहुत सारी side books है, जिसको आप prefer कर सकते हैं, आप जो चाहिए वो prefer कर सकते हैं, और मैं अपना notes पर अवे level करा हूँगा, अगर like करें तो मेरे notes से भी आप पढ़ सकते हैं, बट यह depend करेगा आप पर कि आपको क्या पढ़ना है, लेकिन कोई भी books जब prefer करते हैं, तो उसमें सारी topics को cover किया होता है, ऐसी कोई बात नहीं है, कि किसी books में cover नहीं किया है, हाँ, अपना समझने का standard अलग अलग है, तो चलते हैं हम दिखते हैं topic को, यहां आपको second unit पढ़ना है, जो दिया गया है collection, organization and presentation of data, ठीक है, इन दोनों को, दोनों part को मिला कर, आपका 30 marks का rule होगा exam में, और third unit आपकी होगी statical tools and interpretation, यह बहुत important unit है, इसमें 2-3 chapter आपको मिलाएंग, बहुत important unit है, इसका 27 marks का rule होगा आपकी exam में, इसके लिए ज़्यादर focus करेंगे इस unit पर, ओके, तो यह आपका statics का part है, जो आपको cover करना है, अपने exam point of view से, next जो है आपका, वो introduction microeconomics का part है, यह इसका भी 40 marks का rule होग होगा आपके exam में, तो हमाइक्रो एक्नोमिक्स में देख लेते पर हमें क्या क्या पढ़ना है, तो इक माइक्रोएक्नोमिक्स के सलबाज को 4 unit में divided किया गया आपका, first unit होगा आपका introduction का, introduction में आप देखेंगे, कि economics, what is the economics, economics क्या है, economy क्या है, दूनों में different, microeconomics क्या है, macroe रिफ्रेंस क्या है और इनके बीच इंटर रिलेशन क्या है, सेंटर प्रब्लम आप एकनोमिक्स क्या है, यह सारी चीज इंट्रोडक्शन में आप एकनोमिक्स की बेसिक चीजों को आप समझ लेंगे इसमें, और नेस्ट यूनिट जो आपको डिसकस करना होगा, पढ़ना है, इन माइक्रो एकनोमिक्स, वो कंजूमर से क्यों लेविलियम एन डिमांड पढ़ना है, यहां आपको सिकेंड यूनिट में कंजूमर पे फोकस करना है, कि कंजूमर किस तरह का बिहेब करता है, कैसे बीएप करता है और किस तरह वो डिमांड को एफेक्ट करता है किसी भी कंजूमर के बीएप यार उसके डिमांड को कैसे एफेक्ट करते हैं यह तमाम टॉपिक्स को हम कबर करेंगे अपने Microthromics के Second Unit में और इसका 13 marks का रोल होगा आपके exam में बहुत important point है third and fourth यह sim appogit work करेंगे चुकि यहां consumer का role नहीं देखेंगे micro economics पढ़ने है तो यहां पे एक unit का हम study करते हैं तो यहां पहला हम consumer के बारी में study करेंगे consumer के behavior study करेंगे उसका demand study करेंगे और यहां पे third unit में producer के behavior को study करेंगे sim logic होगा but different होगा थोड़ा यहां producer का behavior कैसे है जो वो produce कर रहा है अगर demand जादा है तो supply जादा करेंगा वो तवाँ चीजे हम topic में देखेंगे but logic same होगी तो यहां producer behavior and supply को हम देखेंगे अपने third unit में but यह बहुत अच्छी बात है कि दोनों का 13-13 marks का rule होगा आपके exam में और fourth unit आपका जो होगा microeconomics में वह हम देखेंगे forms of market and price determination market के कितने forms होते हैं वो पढ़ेंगे और price कैसे determine होता है उसको भी हम study करेंगे तो इस तरह से four unit में आपका सलबस cover किया गया है microeconomics का और आपका third part वोगा जो वो project work तो as you see that आप देख रहे हैं कि 40 marks 40 and 20 marks इस तरह आपका hundred marks का question paper clear किया जाएगा लेकिन question paper का जो model होगा जो question paper set के जाएगा वो change हो चुके हैं उनके forms change हो गया है तो वो थोड़ा forms पर भी discuss कर लेते हैं कि किस तरह के question put up होते हैं आपके exam में और किस तरह के question का ज़्यादा importance होता है तो आपके जो new question forms बनना है question paper करने आपके चला आप रहले कुछा है और के हो वह इस फॉर्म पर बेस्ट हैं आपके जो question paper design की जाती है वहाँ पर mcq का रोल होगा आपका 20 20 mcq आपसे question में पुछे जाएंगे 20 mcq यहाँ पर होंगे और 20 marks इसका रोल हो जाएगा 20 mcq short answer first category के आपके यह आपके three marks का one question three marks के होंगे और four questions आपसे put up किया जाएगे और इस तरह यह 12 marks का रोल हो जाएगा और short answer second यह भी short answer होंगे but per question four marks का होगा है यहाँ पर, तो इस तरह से यह six questions होंगे इस तरह के questions आपको जो put up क्या जाएगा वह 6 question होगे, और 24 marks का इसका रूल होगा और long answer होंगे आपके वो 6 marks के होंगे और यह सिर्फ 4 questions आपसे put up किया जाएंगे तो इस तरह overall देखेंगे तो जो design किया गी आपके question paper का वो 80 marks का होगा इस तरह design किया जाएगा और उसके बाद आपका project work मिल जाएगा 20 marks का इस तरह मिलके 100 marks का आपका question paper design किया जाएगा तो यह हमने दिये था अपना economics का class 11th economics का syllabus को discuss किया है अब हम अपने पहले chapters को मतलब किसी एक part को आप जो as you wish जो like करते हैं जो पहले पढ़ना चाहते हैं वह हमें comment में बता दीजिए हम पहले उसी को start करते हैं ठीक है और किसी एक part को उठाएंगे और फिर उसके बाद step by step study करते हैं आगे चलेंगे आप ऐसे ही बने रहे हैं मेरे वीडियो को like किजिए comment किजिए and subscribe किजिए thank you have a last day